नमस्कार दोस्तों, samvad mithila में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। हाजिर हैं हम मिथिला की एक और महत्वपूर्ण खबर लेकर। तो वीडियो में हमारे साथ आखिर तक बने रहिएगा, स्किप करके कहीं मत जाइएगा। दोस्तों, 8 नवंबर 2020 को darbhanga airport से उड़ान योजना के तहत फ्लाइट्स की शुरुआत हुई थी। शुरुआत के समय से ही इस एयरपोर्ट ने उड़ान योजना के तहत भारत में जितने भी एयरपोर्ट संचालित हैं उन सबको पछाड़ कर रखा हुआ है। दोस्तों, इस एयरपोर्ट से उड़ान भरने वाले और यहां उतरने वाले यात्रियों की संख्या हर दिन ढाई से तीन हज़ार की होती है। इस एयरपोर्ट से दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु, हैदराबाद और कोलकाता के लिए रेगुलर फ्लाइट्स चलती हैं। इन सभी शहरों को मिलाकर आने और जाने वाली कुल 16 flight यहां से चलती हैं। दोस्तों, आप ये सोच रहे होंगे कि ये आंकड़े इस वीडियो में हम आपको क्यों बता रहे हैं, क्योंकि ये सभी आंकड़े पब्लिक डोमेन में मौजूद हैं। तो दोस्तों, ये आंकड़े हम आपको इसलिए बता रहे थे कि darbhanga airport से अब flight की संख्या में कमी की जा रही है, क्योंकि यहाँ से यात्रियों की संख्या करीब आधी रह गई है। दोस्तों, ये ट्रेंड पिछले कुछ समय से चल रहा है और इसी महीने की 11 जुलाई से इस ट्रेंड ने ज़्यादा जोर पकड़ लिया है। 11 जुलाई से लेकर 14 जुलाई तक के जो आंकड़े हमारे पास उपलब्ध हैं उनको अगर आप देखेंगे तो यात्रियों की संख्या तकरीबन आधी रह गई है और इसी वजह से इंडिगो और स्पाइस जेट विमानन कंपनियों ने फ्लाइट्स की संख्या को भी तकरीबन आधी कर दिया है। दोस्तों, 11 जुलाई को darbhanga airport से केवल 8 flight चलाई गई थी और यात्रियों की संख्या थी 1341। वहीं 12 जुलाई को यात्रियों की कुल संख्या थी पंद्रह सौ संतानवे और flight की संख्या थी 10, जबकि 13 जुलाई को कुल 1606 यात्रियों ने यहां से उड़ान भरी और flight की संख्या थी 10। 14 जुलाई का जो आंकड़ा हमारे पास उपलब्ध है उसके अनुसार यात्रियों की कुल संख्या थी 1486 और flight संचालित की गई 10। दोस्तों, कुछ समय से चल रहा ये ट्रेंड लगातार जारी है और इसे देखकर लोगों को निराशा हो सकती है, क्योंकि darbhanga airport पर विकास की काफ़ी संभावनाएं हैं। दोस्तों, हम आपको बता दें कि भीषण कोरोना काल में भी जब दूसरे एयरपोर्ट्स पर यात्रियों की संख्या कम हो रही थी तो darbhanga airport पर यात्रियों की संख्या में लगातार बढ़ोतरी हो रही थी और ये जो 3-4 दिनों का आंकड़ा है, ऐसा आंकड़ा कभी भी कोरोना काल में भी नहीं देखने को मिला था। दोस्तों, यात्रियों की संख्या घटने को लेकर कई तर्क दिए जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि मिथिला में शादी ब्याह का सीज़न समाप्त हो चुका है और यहाँ कोई बड़ा त्यौहार भी नहीं है ताकि बाहर से लोग यहाँ आएँ और यहाँ से जाएं।
लेकिन दोस्तों, ये तर्क इसलिए गले से नहीं उतरता है कि दरभंगा से जो भी ट्रेनें दिल्ली, मुंबई या दक्षिण भारत की ओर जा रही हैं, कोलकाता की ओर जा रही हैं, वे ट्रेनें सभी भरी हुई जा रही हैं, खचाखच भरी हुई जा रही हैं। तो फिर एयरपोर्ट पर यात्रियों की संख्या में कमी क्यों? दोस्तों, ये छुट्टियों का सीज़न चल रहा है और ऐसे समय में जब देश के दूसरे एयरपोर्ट्स लगातार रश में जा रहे हैं, लगातार विमानों में भीड़ जा रही है, तो फिर darbhanga airport पर ऐसे समय में यात्रियों की संख्या में कमी क्यों आई, ये भी एक सवाल है। तो क्या ये कहा जाए कि darbhanga airport की लोकप्रियता में कमी आ रही है? दोस्तों, इस सवाल का जवाब हम आप पर छोड़े जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे संकेत हैं जिनसे ये कहा जा सकता है कि निश्चित तौर पर darbhanga airport के यात्री अब पटना और kushinagar airport की ओर मुखातिब हो रहे हैं। दोस्तों, ऐसा कहा जा सकता है कि पश्चिमी बिहार के गोपालगंज, सिवान, मोतिहारी और बेतिया जैसे ज़िलों के यात्री अब darbhanga airport पर कम आ रहे हैं, क्योंकि उनके बगल में कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट की सुविधा मिल चुकी है। दूसरी बात ये कि पटना के गांधी सेतु पर अब जाम का झंझट करीब करीब ख़त्म हो चुका है। तो गोपालगंज, सिवान, बेतिया या मोतिहारी से पटना की तरफ आने वाले यात्री जो जाम की वजह से दरभंगा को डाइवर्ट होते थे, अब वे आराम से पटना चले जा रहे हैं। दोस्तों, इसकी सबसे बड़ी वजह यह भी है कि darbhanga airport पर यात्रियों से इंडिगो और स्पाइस जेट मनमाना किराया वसूल करती हैं। पटना और दूसरे एयरपोर्ट की तुलना में यहाँ भाड़ा ज़्यादा देना पड़ता है। इसलिए जब गांधी सेतु पर जाम की समस्या ख़त्म हुई और कुशीनगर में अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट बना, तो पश्चिम और उत्तर बिहार के कुछ ज़िलों के लोगों को ज़्यादा सुविधा हो गई और अब उनका मोह darbhanga airport से भंग हो रहा है। दोस्तों, इस वीडियो में यात्रियों की संख्या में कमी की जो वजहें हमने बताई, आने वाले दिनों में उन पर पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा कि ऐसा क्यों हुआ है। लेकिन इस बारे में आप क्या सोचते हैं, अपना कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। मिथिला की ऐसी ही महत्वपूर्ण खबरें देखने के लिए हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें। हमारे फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पेज को फॉलो करें और यूट्यूब पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।